Migration, आपने सुना ही होगा कि लोग अपने करियर को ग्रो करने के लिए, अच्छी इनकम पैकेज के लिए जो है अपने कंट्री को छोड़कर दूसरे कंट्री में चले जाते हैं, अपने शहर को छोड़कर किसी दूसरे शहर में चले जाते हैं। यूपी के हैं, बिहार के हैं, छोड़ के सब दिल्ली और मुंबई चले जाते हैं। तो जब भी कोई पर्सन अपने नेटिव प्लेस को छोड़कर किसी दूसरी जगह पे चला जाता है अच्छी करियर ग्रोथ के लिए, एजुकेशन के लिए, या फिर जो है वॉर की वजह से अपने प्लेस को छोड़ देता है, या फिर वहाँ पे कोई नेचुरल डिजास्टर आता है जिसकी वजह से वो मूव कर जाता है, तो ऐसे लोगों को हम माइग्रेंट्स कहते हैं और इसी को क्या कहते हैं, Migration कहा जाता है। The process of a person और people travelling to a new place और country usually in order to find work and live there temporarily और परमानेंटली। तो Migration क्या है? Migration एक प्रोसेस है जहां पर पर्सन या फिर बहुत सारे लोग ट्रैवल करते हैं किसी नए प्लेस पे या फिर किसी नए कंट्री में, और यूजली किस लिए, जिससे कि उनको वहाँ पे काम मिल सके या फिर वहाँ पे वो रह सके, चाहे वो टेम्प्रोरी हो, कुछ सालों के लिए हो, कुछ महीने के लिए हो, या फिर permanently. Migration can be within country और बिटवीन कंट्रीज, यानी कि यहाँ पे क्या है कि विद इन कंट्री यानी कि आप कंट्री के अंदर ही मूव कर रहे हो, आप यूपी से मुंबई चले गए, आप यूपी से बिहार से जो है किसी दूसरे स्टेट में चले गए, तो मूव कर जा रहे हो, तो ये क्या हो गया, that is migration within the country. Between countries, India से अमेरिका चले गए, इंडिया से ऑस्ट्रेलिया चले गए, या फिर इंडिया से किसी दूसरी कंट्रीज में चले गए, तो इसको भी क्या कहते हैं, Migration कहते हैं। It can be permanent, temporary और सीजनल। तो ये क्या है, ये परमानेंट भी हो सकता है, ये टेम्पोररी भी हो सकता है, सीजनल भी हो सकता है। परमानेंट मीन्स आप इंडिया से छोड़कर अमेरिका के लिए हमेशा के लिए चले गए, अब आप वहीं पर रह रहे हो, जी रहे हो, उसके बाद आपकी एज होती है, वहीं पर आपकी डेथ हो जाती है। परमानेंट। टेम्पोररी यानी कि आप जो है एक साल, दो साल, तीन साल के लिए जो है गए हो, उसके बाद फिर वापस आ जाओगे। सीजनल, हर साल जो है आप गर्मी के सीजन में चले जाते हो बाहर, या फिर ठंडी के सीजन में चले जाते हो बाहर, या फिर कोई मीटिंग होती तो ही आप जाते हो, वरना जाते ही नहीं हो, तो सीजनल हो गया। ठीक है, तो Migration परमानेंट भी हो सकता है, टेम्प्रोरी भी हो सकता है, सीजनल भी हो सकता है कि गर्मी के टाइम पे पानी सूखा पड़ जाता है, आपके यहाँ पे पानी की कमी होती है, आप छोड़ के किसी दूसरे स्टेट में चले जाते हो, और जैसे ही बारिश का मौसम आता है आप वापस अपने स्टेट में चले जाते हो, अपने प्लेस में चले जाते हो, तो सीजनल हो गया। क्लियर। तो Migration को जो है अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। ठीक, migration happens due to many reasons. अब जो ये Migration है बहुत सारे कारणों से होता है। Political इश्यूज भी हो सकते हैं, जैसे कि अपनी सत्ता बदलने के लिए, जैसे कि अभी आपने तालिबान का देखा है, तो उस केस में अफगानिस्तान से बहुत सारे लोगों ने क्या किया, माइग्रेट किया, दूसरे कंट्रीज में चले गए। अभी आप जो है रसिया और यहाँ पे यूक्रेन की लड़ाई में देख रहे हैं कि बहुत सारे यूक्रेन के लोग जो है वो अपनी कंट्रीज़ को छोड़कर दूसरे कंट्रीज़ में माइग्रेट करके चले जा रहे हैं। सोशल हो गया कि वहाँ पे जो क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है वो अच्छी नहीं है, वहाँ के लोग अच्छे नहीं है, वहाँ एजुकेशन अच्छी नहीं है, तो आप जो है आगे जो है अपनी कंट्री को छोड़कर या अपने प्लेस को छोड़कर कहीं और चले जाते हो। Economic कंडीशन या फिर इन्वायरमेंटल कंडीशन जो है वहाँ पे सही नहीं होती, गर्मी ज़्यादा पड़ रही है, बारिश ज़्यादा हो जाती है, या फिर नेचुरल डिजास्टर आ गया कोई, तो इस वजह से भी क्या है कि आप वहाँ पर माइग्रेट कर जाते हो, आप दूसरी जगह पर चले जाते हो। क्लियर। अब बात कर लें कि टाइप ऑफ Migration की, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ आप, आपको ध्यान रखनी है कि तकरीबन टू वन मिलियन पीपल जो है approximately 3.6 percent of the world population currently live outside their country of origin यानी कि वो जहाँ पे उनका जन्म हुआ है, जो उनकी कंट्री ऑफ ऑरिजिन है, वहाँ से छोड़कर वो कहीं और ही रह रहे हैं और 281 मिलियन पीपल हैं तकरीबन, यानी कि 3.6 परसेंट ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन है जो लोग माइग्रेंट हैं, यानी कि जो लोग अपना प्लेस छोड़कर कहीं और ही रहते हैं किसी न किसी वजह से। Migration को जो है अलग अलग बेसिस पे डिवाइड किया गया है। पहला क्लासिफिकेशन है इमिग्रेशन और एमिग्रेशन, इमिग्रेशन एंड एमिग्रेशन। देखिए ये दोनों ही तब टर्म यूज होते हैं जब people from one country move permanently to another country, यानी कि जब एक पर्सन जो है परमानेंटली अपनी कंट्री को छोड़कर किसी दूसरी कंट्री में चला जाता है तो उसको हम उस केस में हम इमिग्रेशन और एमिग्रेशन कहते हैं। अब एमिग्रेशन कब कहेंगे और इमिग्रेशन कब कहेंगे यहाँ पे समझिएगा। सपोज कि जो पीपल है वो मूव करते हैं इंडिया टू अमेरिका, इंडिया से अमेरिका वो जो है मूव कर रहे हैं, तो अमेरिका के लिए क्या होगा, इट इज़ इमिग्रेशन, यानी कि वहाँ पर कमिंग, लोग इंडिया से अमेरिका में जा रहे हैं तो वो क्या करेंगे, इमिग्रेशन होंगे। वहीं पे for India it is emigration, यानी कि हमारी कंट्री छोड़ के जा रहे हैं, तो इंडिया के लिए एमिग्रेशन और अमेरिका के लिए इमिग्रेशन। क्लियर। तो ये कब होता है, जब पीपल्स जो है एक कंट्री से दूसरी कंट्री में मूव करते हैं। वहीं पे दूसरा classification in migration and out migration, नाम से क्लियर है कि ऐसे स्टेट या ऐसा लोकेशन जहां पे लोग आ रहे हैं तो वहां पे हम इन Migration कहेंगे, और जहां जिस स्टेट को छोड़ के लोग जा रहे हैं, जिस प्लेस को लोग छोड़ के जा रहे हैं, उसको हम आउट Migration कहेंगे। When migration is done within an area, जब किसी एरिया के अंदर ही जो है Migration होता है, जैसे यूपी टू दिल्ली चले गए तो for UP it is out migration, क्योंकि यूपी छोड़ के जा रहे हैं, और वहीं पे फॉर दिल्ली इन Migration, क्यों, क्योंकि दिल्ली में लोग जा रहे हैं। क्लियर। तो इन Migration एंड आउट Migration. इसी तरीके से आपको जो है क्लासिफिकेशन मिल सकता है gross migration and net migration. तो ग्रॉस Migration यानी कि total, gross migration is the total flow of migrants across a border, यानी किसी बॉर्डर में जितने टोटल फ्लो है, कितने लोग माइग्रेंट किए हैं, उसको हम ग्रॉस Migration कहते हैं। यानी कि इन माइग्रेंट्स प्लस आउट माइग्रेंट्स और in case of international migration immigrants plus emigrants. तो इन सबको टोटल मिला लीजिए तो जो आता है वो ग्रॉस Migration कहलाता है। वहीं पे नेट Migration क्या होगा, net migration is the difference between inward and outward flow of migration, यानी कि कितने आए और कितने गए, ये चीज नेट Migration कहलाएगा। यानी कि in migrants minus out migrants और इमिग्रेंट्स माइनस एमिग्रेंट्स, ये नेट Migration कहलाएगा। ग्रॉस माइग्रेट में क्या होगा, सबको प्लस कर देंगे, नेट Migration में इन से आउट को माइनस कर देंगे, इमी से एमी को माइनस कर देंगे, तो आपका जो है नेट आ जाता है। क्लियर। अब बात कर लें कि ये Migration होता क्यों है, रीजंस क्या हैं, तो अलग अलग वेरियस रीजंस आपको देखने को मिल जाएंगे। People migrate for many different reasons, उसमें से जो कि अभी आपने स्टार्टिंग में देखा, पहला क्या है, economic migration. Economic migration means कि मूविंग टू फाइंड वर्क और flow follow a particular career path. तो यहाँ पे क्या होता है कि आप जिस कंट्री में रहते हैं वहाँ पे आपको लगता है कि वहाँ पे एजुकेशन अच्छी नहीं है, वहाँ पे जो है आपका वर्क लाइफ अच्छा नहीं है, वहाँ पे जो आप अर्न कर सकते हो उतना पैसा आपको नहीं मिल रहा आपकी काबिलियत के अकॉर्डिंग, तो आप क्या करते हो, अपने करियर को ग्रो करने के लिए अपने स्टेट, अपना कंट्री ऑफ ओरिजिन छोड़कर कहीं और चले जाते हो। जैसे कि नॉर्मली अगर हम इंडिया के अंदर की बात करें तो लोग बिहार से, झारखंड से जो है अच्छा पैकेज पाने के लिए, करियर को ग्रो करने के लिए मूव करते हैं, दिल्ली चले जाते हैं, मुंबई चले जाते हैं, या फिर और अच्छा करियर ग्रो करने के लिए अपनी कंट्री को छोड़ देते हैं, अमेरिका चले गए या फिर यू यूके चले गए, अलग अलग प्लेस पे दूसरी कंट्रीज़ में जाके वो जो है जाके अपना करियर डेवलप करते हैं। तो Economic Migration यानी कि यहाँ पे अपनी अर्निंग, अपनी मनी कैपेसिटी को आप बढ़ाने के लिए माइग्रेट करते हो। क्लियर। दूसरा है सोशल Migration. सोशल Migration यहाँ पे क्या है कि moving somewhere for better quality of life और to be closer to family और फ्रेंड। यानी कि अब सपोज करें कि आपके ज़्यादातर रिश्तेदार जो है कनाडा में रहते हैं, क्लियर, आपके ज़्यादातर रिश्तेदार कनाडा में रहते हैं, आप अकेले यहाँ इंडिया में पड़े हो, तो आप क्या करते हो कि आप जो है चले जाते हो छोड़ के, आप भी कनाडा के, चलो मेरा परिवार वहाँ पे है मैं भी वहाँ पे चलता हूँ, तो सोशल Migration. या फिर आपको जो है एक बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ चाहिए, यानी कि आपको लगता है कि गाँव में उतनी अच्छी लाइफ नहीं होती है तो आप क्या करते हो शहर को चले जाते हो, या फिर आपको लगता है कि इंडिया में उतनी अच्छी लाइफ नहीं है तो आप किसी दूसरे कंट्री में जाके शिफ्ट हो जाते हो। तो इसको quality of life, better quality of life पाने के लिए आप क्या कहते हैं मूव कर जाते हैं। तो इस टाइप के मूवमेंट को हम क्या कहते हैं सोशल Migration कहते हैं। वहीं पर तीसरा रीजन है Political रीजन। Political Migration में क्या है, अभी आपने देखा ही है कि जो रसिया और यूक्रेन का हो रहा है, यू ईयू में बहुत ज़्यादा खासकर Migration हुआ था, वहाँ पे एक क्राइसिस भी आया था जो कि हम अभी आगे डिस्कस करेंगे। या फिर इनर वॉर जो कि अभी तालिबान और अफगानिस्तान वाला केस आपने देखा, तो वहाँ पे भी अफगानिस्तान में आपने देखा होगा कि कैसे एरोप्लेन पर लोग पहिए पे लटक लटक कर जो है बाहर दूसरी जगह पे शिफ्ट हो रहे थे, माइग्रेट हो रहे थे। क्यों? क्योंकि ये इनर वॉर की वजह से, क्योंकि उनको पता था तालिबान अफगानिस्तान पर कब्जा करेगा तो उसके बाद जो है वहाँ की कंडीशन खराब हो जाएगी, वहाँ पर ज़्यादा सख्त रूल रेगुलेशन चलेंगे, तो वहाँ पर लोग अच्छी क्वालिटी ऑफ लाइफ जीने के लिए उस कंट्री को छोड़कर वो फिर मूव करने लग गए। इसी तरीके से रसिया यूक्रेन में, यूक्रेन में वॉर होने लगा, अब वॉर होने लगा तो उनकी जान को खतरा था, इस वजह से भी क्या हो गया वो मूव करने लग गए। तो Political Migration भी जो होता है। वहीं पे नेक्स्ट है इन्वायरमेंटल कॉजेज हैं। तो इन्वायरमेंटल कॉजेज में जैसे कि नेचुरल डिजास्टर हो गया, जैसे फ्लड आ गया, बाढ़ आ गया, या फिर भूकंप आ गया, ठीक है, या फिर सूखा पड़ गया। तो इससे क्या होता है कि जब वहाँ पे सूखा पड़ जाएगा, फ्लड आ जाएगा, या फिर नेचुरल डिजास्टर कोई हो जाता है, तो लोग वहाँ से माइग्रेट करके किसी दूसरे प्लेस पे चले जाते हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स हैं जिसकी वजह से Migration होता है। क्लियर। तो ये डिफरेंट डिफरेंट रीजंस हैं जिसकी वजह से Migration होता है। कुछ लोग चूज करते हैं तो कुछ लोग फोर्स होते हैं, दोनों में डिफरेंस है। कुछ लोग अपने खुद की मर्जी से माइग्रेट करते हैं, वहीं पे कुछ लोगों को फोर्स होता है, मजबूरी में माइग्रेट करते हैं। Some people choose to migrate, जैसे कि someone who moves to another country to enhance their career opportunities, यानी कि जो Economic Migration वाला था कि मुझे अपना करियर ग्रो करना है तो मैं अपने अपना कंट्री छोड़ के मैं दूसरे कंट्री में चला जाऊँगा, अपना नेटिव प्लेस छोड़कर दूसरे प्लेस में चला जाऊँगा। तो यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ पे उस पर्सन ने चूज किया। वहीं पे क्या है, some people are forced to migrate, यानी कि उनको जो है मजबूरन जो है अपनी कंट्री को छोड़ना पड़ता है। जैसा कि आपने देखा कि वॉर चल रहा है तो यूक्रेन के लोग जो हैं वो यूक्रेन छोड़ के इसलिए जा रहे हैं क्योंकि वहाँ पे वॉर की कंडीशन है, उनकी जान को खतरा है, तो इस वजह से वो मजबूरी में अपनी कंट्री को छोड़कर जा रहे हैं। तो कुछ लोग जो है चूज करते हैं खुद माइग्रेट होने के लिए, वहीं पे कुछ लोग होते हैं जिनको मजबूरन छोड़ना पड़ता है कि सूखा आ गया, नेचुरल डिजास्टर हो गया, फिर वॉर हो गया, तो उस केस में उनको मजबूरी में अपनी कंट्री को, अपने प्लेस को छोड़ना पड़ता है। वहीं पर आपने एक टर्म सुना होगा रेफ्यूजी। तो रेफ्यूजी क्या है? A refugee is someone who has left their home and does not have a new home to go to. तो रेफ्यूजी के केस में क्या होता है कि आपने अपना घर तो छोड़ दिया, लेकिन आपको कहाँ जाना है आगे आपको पता ही नहीं है कि आपके लिए कहाँ आगे है, कहाँ जाना है, आप ऐसे भटकते रहते हो। तो उसको हम क्या कहते हैं, रेफ्यूजी कहते हैं उन लोगों को। Often refugees do not carry many possessions with them and do not have a clear idea of where they may finally settle. यानी कि उनको ये नहीं पता होता है कि वो कहाँ आगे चलकर सेटल करेंगे और ना ही उनके पास ज़्यादा कुछ पोजीशन होता है, यानी कि ज़्यादा कुछ सामान भी नहीं होता था। ऐसे लोगों को क्या कहते हैं, रेफ्यूजी कहते हैं। क्लियर? तो Migration, रेफ्यूजी दोनों में आपको क्लियर होना चाहिए। तो अब जो है जो Migration होता है उसमें कुछ पुश फैक्टर होते हैं, कुछ पुल फैक्टर होते हैं। जो भी आपने रीजन देखा उसमें कुछ पुश फैक्टर होंगे, कुछ पुल फैक्टर होंगे। तो पुश फैक्टर क्या हो सकते हैं? तो push factor are the reasons why people live an area, जैसे lack of services, lack of safety, high crime, crop failure, drought, flooding, poverty, war. तो ये सब क्या है, पुश फैक्टर, यानी कि यहाँ पे धक्का देते हैं आपको, ये सारे फैक्टर आपको बाहर जाने को धक्का देते हैं कि आप निकलिए यहाँ पे, आप यहाँ पे सही नहीं है, यहाँ पे कंडीशन। लैक ऑफ सर्विसेज, कोई सर्विस ही नहीं है उस एरिया में, तो आप मजबूरन छोड़ के जाओगे। लैक ऑफ सेफ्टी, सेफ्टी नहीं है, आपकी जान को खतरा है, चोरी चमारी ज़्यादा हो रही है, तो यहाँ पे क्या होगा कि आप छोड़ के चले जाओगे। हाई क्राइम, क्राइम ज़्यादा हो रहा है, क्रॉप फेलियर यानी कि वहाँ पे अनाज उग ही नहीं रहे हैं, ड्रॉट सूखा है, फ्लडिंग यहाँ पे बाढ़ ज़्यादा आती है, पुवर्टी है, पुवर्टी यानी कि गरीबी ज़्यादा है वहाँ पे, वॉर हो रहा है अक्सर। तो यहाँ पे क्या है, ये पुश फैक्टर आपको मजबूरन आपको धक्का देते हैं कि आप जो है माइग्रेट करिए, आप अपनी कंट्री को छोड़ के कहीं दूसरी कंट्री में जाइए। वहीं पे पुल फैक्टर है, पुल फैक्टर यानी कि अट्रैक्ट करते हैं लोगों को कि आप हमारी कंट्री में आओ। यहाँ पे क्या है, पुल फैक्टर, आपको खींचा जाता है। तो बहुत सारे ऐसे कंट्री होते हैं जहाँ की Economic, Political कंडीशन या फिर अदर कंडीशन इतनी अच्छी होती है कि लोग अट्रैक्ट होते हैं और वहाँ पे चले जाते हैं। जैसे कि हायर एम्प्लॉयमेंट, बहुत अच्छा एम्प्लॉयमेंट वहाँ पे सभी को जो है जॉब मिलती है, अमेरिका चले गए, यूके चले गए, क्लियर। तो हायर एम्प्लॉयमेंट है, मोर वेल्थ, वहाँ पे जाओगे तो आपको ज़्यादा पैसा मिलेगा, आप ज़्यादा जो है पैसा कमा सकते हो। जैसे कि लोग अरब देश में जाते हैं, सऊदी अरब चले गए अपनी कंट्री को छोड़ के, वहाँ पे जाते हैं, कुछ सालों में बहुत सारा पैसा कमा के फिर इंडिया वापस चले जाते हैं। बेटर सर्विसेज, वहाँ पे अच्छी सर्विसेज हैं आपको, गुड क्लाइमेट, वहाँ का मौसम बहुत अच्छा होता है, safer and less crime, crime वहीं नहीं होता या फिर बहुत ही कम होता है और सेफ है वहाँ पे। Political स्टेबिलिटी है वहाँ पे, ये नहीं कि आए दिन फेरबदल होता रहता है, कोई किसी को आके कब्जा कर ले रहा है। मोर फर्टाइल लैंड, वहाँ पे उपजाऊ ज़मीन है, वहाँ पे आप जो है अच्छी खासी खेती कर सकते हैं, वहाँ पे आपको जो है ज़्यादा पैसा जो है आप एग्रीकल्चर से अर्न कर सकते हैं। Lower risk from natural hazard, वहाँ पे जो है नेचुरल क्लाइमेट से रिलेटेड जो हैजार्ड्स होते हैं, यानी बाढ़, सूखा, ये सारी चीज़ें जो है वहाँ पे दिक्कत नहीं होती हैं। तो ये सब क्या है, ये पुल फैक्टर है, ये सब आपको अट्रैक्ट करेंगे। तो जो माइग्रेट करते हैं इन्हीं में से तो करते हैं कि भाई Migration कर गए क्यों, क्योंकि वहाँ पे अच्छी चीज़ें नहीं हैं, या फिर माइग्रेट कर गए क्यों, क्योंकि वहाँ सामने वाले में बहुत अच्छी चीज़ें हैं, तो इसलिए आप वहाँ पर चले गए। तो migration usually happens as a result of a combination of these push and pull factor. तो कहीं पे पुश फैक्टर जो है इंपॉर्टेंट होता है Migration के लिए, कहीं पे पुल फैक्टर जो है इंपॉर्टेंट होता है Migration के लिए। कुछ लोग चूज करते हैं तो कुछ लोग फोर्स होते हैं Migration के लिए। क्लियर। अब बात कर लें कि The Migrant crisis in EU. तो यूरोपियन यूनियन में जो है क्या था कि Migration क्राइसिस आया था। ईयू क्या है, ईयू जो है बहुत सारी कंट्रीज का एसोसिएशन है, यानी कि बहुत सारी कंट्रीज मिलकर जो है ईयू बना हुआ है। तो since the EU was formed it is easier to migrate between countries, यानी कि जब ईयू बना तो जो भी कंट्रीज थे उसमें आसानी से आप माइग्रेट कर सकते थे। Within EU migrants may come from different countries in the EU, from outside of the EU, यानी कि ईयू के अंदर जो भी कंट्रीज हैं उनके बीच में आसानी से Migration हो सकता था, या फिर जो ईयू के बाहर जो कंट्रीज हैं उनसे भी ईयू में आप आसानी से माइग्रेट होकर आ सकते थे। In 2004 Poland and seven other eastern countries join the EU.
This increased migration into the UK. The largest group of migrants were from Poland. तो 2004 में पोलैंड ने भी और seven other eastern European countries ने भी ईयू को ज्वाइन किया और उसके बाद जो है यूके में Migration की संख्या बढ़ गई और सबसे ज़्यादा Migration कहाँ से हुआ? पोलैंड से हुआ। पोलैंड से लोग माइग्रेट करके कहाँ चले गए? यूके में चले गए। Migration from outside the EU में बात करें तो immigrants after the world war mainly came from Commonwealth countries. जो वर्ल्ड वार हुआ उसके बाद जो ज़्यादातर इमिग्रेंट्स थे वो कॉमनवेल्थ कंट्रीज से आए। Immigration was encouraged by the government. Many immigrants provided labour for textile factories, transport, health and steel works. तो जो है जो ईयू में कंट्रीज थी उन्होंने क्या किया, उन्होंने इमिग्रेंट्स को welcome किया और उन्होंने जो है उनको लेबर एज अ लेबर अपने यहाँ पे जॉब प्रोवाइड की, टेक्सटाइल फैक्ट्रीज में, ट्रांसपोर्ट में, हेल्थ और स्टील वर्क्स में जो है उन्होंने उनको जॉब प्रोवाइड की, लेबर जो है एज अ लेबर उनसे वर्क करवाया। तो ईयू यह है। तो 2015 में यूरोपियन माइग्रेंट क्राइसिस हुआ, also known as internationally as the Syrian refugee crisis. इसको हम इंटरनेशनली सीरियन रिफ्यूजी क्राइसिस भी कहते हैं। तो एक पीरियड था जहाँ पे अचानक से जो movement of refugees and migrants है वो इंक्रीज हुआ 2015 में यूरोप में, when 1.3 million people came to the continent to request asylum, the most in a single year since World War Two. तो वर्ल्ड वॉर टू के बाद 1.3 मिलियन पीपल थे जो कि असाइलम के लिए उन्होंने जो है रिक्वेस्ट की और वहाँ पे जो है रिफ्यूजीज और माइग्रेंट्स सबसे ज़्यादा यूरोप में 2015 में आए। Those requesting asylum in Europe in 2015 were mostly Syrians but also include significant number of Afghans, Nigerians, Pakistanis, Iraqis and Eritreans as well as economic migrants from the Balkans. तो इतने कंट्रीज से जो है 2015 में जो है यूरोप में पहुंचे और उन्होंने जो है असाइलम की मांग की थी। तो ये सबसे बड़ा Migration था और Migration क्राइसिस भी कह सकते हैं आप इसको 2015 का, जिसमें सीरियन रिफ्यूजी क्राइसिस के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि सबसे ज़्यादा सीरियन से ही थे। Europe had already begun registering increase number of refugee arrival in 2010 due to a confluence of conflict in part of the Middle East, Asia and Africa. तो 2010 में ही यूरोप में जो है ज़्यादा रिफ्यूजीज का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होना शुरू हो गया था क्योंकि जो मिडिल ईस्ट, एशिया और अफ्रीका में जो कॉन्फ्लुएंस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट था उसकी वजह से, particularly the wars in Syria, Iraq and Afghanistan, but also terrorist insurgencies in Nigeria and Pakistan and long running human rights abuses in Eritrea, all contributing to refugee flows. तो इन सब की वजह से जो है क्या हुआ था, रिफ्यूजी फ्लो हो रहा था। तो यहाँ पे क्या होता है, सीरिया, इराक, अफगानिस्तान में वॉर की कंडीशन थी, जो है नाइजीरिया, पाकिस्तान में टेररिस्ट वाली चीज़ें थी और ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस थी एरिट्रिया में, तो इस वजह से रिफ्यूजीज ज़्यादातर फ्लो हो रहे थे। तो Migration crisis in EU की बात करें तो दो हज़ार में सबसे ज़्यादा 1.3 मिलियन पीपल जो है वो असाइलम की रिक्वेस्ट की उन्होंने। वर्ल्ड वॉर टू के बाद सबसे ज़्यादा बड़ा Migration था ये, जहाँ पे सीरिया से सबसे ज़्यादा लोग थे, वहीं उसके बाद अफगान, नाइजीरिया, पाकिस्तान, इराकीज, एरिट्रियन से भी ज़्यादा लोग थे और बल्कान्स में Economic Migration की वजह से लोग रिफ्यूज़ किए, ठीक है। उसके बाद मिडिल ईस्ट और एशिया और अफ्रीका में से भी जो है कॉन्फ्लिक्ट की वजह से 2010 में लोगों का Migration स्टार्ट होना शुरू हुआ था। सीरिया, इराक, अफगानिस्तान में वॉर की कंडीशन थी, टेररिस्ट अटैक जो है नाइजीरिया, पाकिस्तान में होते थे और ह्यूमन राइट्स अब्यूजेज एरिट्रिया में होते थे। इस वजह से क्या है कि रिफ्यूजीज का फ्लो ज़्यादा हो रहा था। क्लियर। यूनिसेफ के रिकॉर्ड के according between January and August 2021 an estimated 97,000 refugees and migrants arrive in Europe, a 95% increase compare to the same period in 2020। यानी कि 2020 से 95% ज़्यादा लोग 2021 में, जनवरी से अगस्त 2021 में सत्तानवे हज़ार लोग जो है वो वहाँ पे यूरोप में जो है उन्होंने रिफ्यूजी बने वहाँ पे। This trend is likely to continue in 2022, यानी कि 2022 में भी ये जो ट्रेंड है वो चलता रहेगा। The current number includes some 25,000 children among whom 9,300 are unaccompanied और सेपरेटेड, यानी कि अभी करेंटली जो है वहाँ पे 25,000 चिल्ड्रन हैं और उसमें से 9300 ऐसे लोग हैं जो सेपरेटेड हो, यानी कि अपने माँ बाप से अलग हो चुके हैं, वो अकेले ही वहाँ पे ट्रैवल कर रहे हैं। Children on the move remain one of the most vulnerable group requiring sustain and urgent care and protection in 2022। तो वहाँ पे चिल्ड्रंस जो मूव कर रहे हैं और वल्नरेबल हैं, ज़्यादा रिस्क उनके साथ हो सकता है क्योंकि अकेले हैं, वो सेपरेट हो चुके हैं, तो उनको ज़्यादातर उस ज़्यादा सिक्योरिटी और ज़्यादा केयर और प्रोटेक्शन की वहाँ पे रिक्वायरमेंट है। तो ये Migration क्राइसिस है यूरोप का। Wish you all the best, keep watching.